अपना कथन समाप करने के बाद येशु गलील प्रदेश से निकल कर यहुदिया प्रदेश के उस चेत्र में आ गए जो यर्दन नदी के पार है वहाँ एक बड़ी भीर उनके पीछे होली और येशु ने रोग्यों को स्वस्थ किया कुछ फरीसी येशु को परखने के उदेश्य से उनके पास आये तथा उनसे प्रश्न किया क्या पतनी से तलाक के लिए पती द्वारा प्रस्तुत कोई भी कारण वैद्ध कहा जा सकता है येशु ने उन्हें उत्तर दिया क्या तुमने पढ़ा नहीं कि वो जिनोंने उनकी स्रिष्टी की उन्होंने प्रारंभ ही से उन्हें नर और नारी बनाया तथा कहा अता फुरुष अपने माता पिता से मोह बंद तोड़ कर अपनी पत्नी से मिला रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे परिणाम स्वरूप अब वे दो नहीं परंतु एक शरीर हैं इसलिए जिन्हें स्वयम परमेश्वर ने जोड़ा है उन्हें कोई मनुश्य अलग न करे ये सुन उन्होंने येशु से पूछा तो फिर मोशे की विवस्था में ये प्रबंध क्यों है कि तलाग पत्र देकर पत्नी को छोड़ दिया जाए येशु ने उन पर ये सच स्पष्ट किया तुम्हारे हृदे की कठोरता के कारण ही मोशे ने तुम्हारे लिए तुम्हारी पत्नी से तलाग की अनुमती दी थी रारंभी से ये प्रबंध नहीं था तुमसे मेरा कहना है कि जो कोई व्यभिचार के अतिरिक्त किसी अन्य कारण से अपनी पत्नी से तलाग कर लेता और अन्य स्थ्री से विभा करता है, वो व्यभिचार करता है. शिष्यों ने येशु से कहा, यदि पती-पत्नी का संबंध ऐसा है, तब तो उत्तम ही होगा कि विभा किया ही न जाए? येशु ने इसक्योत्तर में कहा, ये स्थिती सब पुरुषों के लिए स्विकार नहीं हो सकती, अतिरिक्तुन के जिने परमेश्वर ने ऐसा बनाया है, कुछ नपुनसक हैं जो माता के गर्ब से ही ऐसे जन्मे हैं, कुछ हैं जिने मनुश्यों ने ऐसा बना दिया है, तथ येशु लोग बालकों को येशु के पास लाए, कि येशु उन पर हात रखकर उनके लिए प्रार्थ ना करें, मगर शिश्यों ने उन लोगों को डांटा, ये सुन येशु ने उन से कहा, बालकों को यहां आने दो, उन्हें मेरे पास आने से मत रोको, क्योंकि स्वर्ग र गुरुवर, अनंत काल का जीवन प्राप्त करने के लिए मैं कौन सा अच्छा काम करूं? येशु ने उसे उत्थर दिया, तुम मुझ से क्यों पूछते हो, की अच्छा क्या है? उत्तम तो मात्र एक ही है, परनतु यदि तुम जीवन में प्रवेश की काम ना करते ही हो तो आ माता पिता का सम्मान करो, तथा तुम अपने परोसी से वैसे ही प्रेम करो, जैसे तुम स्वयम से करते हो। उस युवक ने येशु को उत्तर दिया, मैं तो इनका पालंग करता रहा हूँ, तब अब भी क्या कमी है मुझ में। येशु ने उसे उत्तर दिया, यदि तुम सिद्ध बनना चाहते हो, तो अपनी संपत्ति को बेच कर, उस राशी को निर्धनों में वितरित कर दो, और आओ मेरे पीछे हो लो, धन तुमें स्वर्ग में प्राप्थ होगा, ये सुनकर वो युवक दुखित हो लोट कया, क्यो अब में प्रमेश्वर के राज्य में एक धनी के प्रवेश करने से, एक उंट का सुई के छेद में से पार हो जाना सहज है, ये सुनकर शिश्य चकित हो येशु से पूछने लगे, तो उधार कौन पाएगा, येशु ने उनकी और एक टक देखते हुए उन्हें उत्तर दि हमारा पुरुसकार क्या होगा? येशु ने सभी शिश्यों को संबोधित करते हुए कहा, ये सच है कि उस समय जब मनुश्य के पुत्र अपने वैभवशाली सिंघासन पर विराजमान होगा, तुम भी जो मेरे चेले बन गए हो, इसराइल के बारां गोत्रों का न्याय करते हुए बारां सिंघासनों पर विराजमान होगे, हर एक जिसने मेरे लिए घर, भाई-बेहन, माता-पिता, संतान या खेतों का त्याग किया है, इनसे कई गुणा प्राप करेगा, और वो अनंत काल के जीवन का वारिस होगा, किन्तु अनेक, जो पहले हैं, वे अंतिम होंग झाल झाल झाल